सो हाय गाइस, आज इस वीडियो में हम Review करने वाले हैं brustro की woodless charcoal pencil का। तो शायद आपने इसका यूज़ भी किया हो, मैं फर्स्ट टाइम यूज़ कर रहा हूँ woodless charcoal pencil का। इससे पहले मैंने वैसे charcoal pencil यूज़ की है, but woodless charcoal pencil मैंने कभी यूज़ नहीं की। मैंने चौक भी यूज़ किया चारकोल का, एंड इसके बाद पाउडर भी यूज़ किया, एंड कैमलिन की जो पेंसिल आती है चारकोल वाली वो यूज़ की है। ओके, सो ये फर्स्ट टाइम यूज़ करने वाला हूँ। तो यहाँ पर आप नीचे की तरफ देख सकते हो, ये है सेट ऑफ सिक्स। ओके, जिसमें यहाँ पे तीन सॉफ्ट पेंसिल है जो कि सबसे ज़्यादा यूज़ होती है, सॉफ्ट पेंसिल ही सबसे ज़्यादा यूज़ होती है। उसके बाद यहाँ पे है टू मीडियम पेंसिल एंड एक है यहाँ पे हार्ड पेंसिल। तो ये छः पेंसिल का सेट है यहाँ पे। सो इसकी बैक साइड पर देख लेते हैं। तो यहाँ पर इन्होंने दिया हुआ है कि पेंसिल कैसी पेंसिल है वो हम बाद में देखेंगे, बट यहाँ पे सबसे जो मेन बात है वो है प्राइस के ऊपर। तो यहाँ पे इसका प्राइस पर हम यहाँ पे नज़र डालते हैं, जैसे कि ऊपर यहाँ पे प्राइस दिया हुआ है तो फोकस करते हैं। तो यहाँ पर जो प्राइस आपको देखने को मिल रहा है वो है फोर थर्टी फाइव, बट मुझे राउंड फिगर में मिला है, मतलब कि फोर हंड्रेड रुपीज़ में मुझे ये सेट मिला है, फोर थर्टी फाइव का नहीं मिला है। तो आप अमेज़ोन पर भी चेक कर सकते हैं, नियर अबाउट इतना ही प्राइस होगा अमेज़ोन पर भी। इस टाइम मैंने चेक नहीं किया, तो आप जाकर चेक कर सकते हो। जो आपको लिंक है परचेज़ करने का वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से सीधा जाके परचेज़ भी कर सकते हैं। फाइन, सो अभी हम इसको करते हैं ओपन एंड देख लेते हैं कैसी है ये पेंसिल। मैंने भी फर्स्ट टाइम ही मैं इसको ओपन कर रहा हूँ, इसके पहले मैंने नहीं की है। तो यहाँ पर देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा ब्लैक है ये, बिल्कुल मतलब चारकोल वैसे ही काफ़ी ज़्यादा ब्लैक है, अगर ग्रेफाइट से कंपेयर करें तो काफ़ी ज़्यादा ब्लैक है और काफ़ी काम करने में मज़ा आता है, बट ये थोड़ा डस्टी वर्क है। सो आप देख सकते हैं यहाँ पे कितनी ज़्यादा ब्लैक है ये। वैसे इससे चारकोल वैसे ही बहुत ज़्यादा अपने आप में काफ़ी ज़्यादा डार्क हम इससे वर्क कर सकते हैं। तो मैं तो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ इस पेंसिल से वर्क कर करने के लिए। और यहाँ पर हम एक थोड़ी छोटी सी ड्राइंग भी ज़रूर बनाकर देखेंगे इसके साथ। तो यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पे सिक्स पेंसिल है, जिसमें तीन सॉफ्ट है, एक हार्ड है, एंड यहाँ पे नंबरिंग वगैरह दी हुई है, woodless charcoal, medium soft, hard. ठीक है, तो इनको यूज़ करके देखते हैं। एंड यहाँ पर हम पेंसिल ये निकाल लेते हैं। तो काफ़ी मतलब हार्ड सी पेंसिल, इसका जो वेट है ना आ, बाकी पेंसिल से काफ़ी ज़्यादा हैवी है। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल लाइट इसका वेट है, हैवी वेट है और पकड़ने भी मतलब काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है। इसका जो सरफेस है, जो इसका वुड है एक्चुअली में काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है, जैसे इसके ऊपर प्ला, प्लास्टिक की रैपिंग की हो कुछ इस तरह से है। क्योंकि काफ़ी डस्टी वर्क होता है इससे, तो इसलिए इन्होंने रैपिंग की है ताकि हमारे जो हाथ है वो ज़्यादा गंदे ना हो। ठीक है, तो हम काफ़ी मतलब ईज़िली हम इससे वर्क कर पाएँ। जैसे सिंपल पेंसिल के साथ हम काफ़ी इजीली कर सकते हैं ग्रेफाइट पेंसिल के साथ। जैसे अगर हम इसके अलावा चाक या पाउडर का यूज़ करते हैं तो उससे काफ़ी ज़्यादा मतलब डस्टी वर्क होता है, हमारे हाथ काफ़ी ज़्यादा गंदे हो जाते हैं अगर आप चारकोल से अगर आपने काम किया हुआ है तो। सो फर्स्ट यहाँ पे यूज़ करके देखते हैं सॉफ्ट पेंसिल। तो देखते हैं सॉफ्ट मीडियम हार्ड कितना इनमें डिफरेंस है।
तो सॉफ्ट पेंसिल का मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ, तो काफ़ी ज़्यादा ये सॉफ्ट है, मुझे कोई जहाँ पे ज़्यादा प्रेशर यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, काफ़ी ईजिली मैं इसे यूज़ कर पा रहा हूँ। तो इसलिए काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता है सॉफ्ट पेंसिल का। और इन्होंने भी यहाँ पे जो तीन पेंसिल सॉफ्ट की दी है एंड एक हार्ड की दी है, और एक हार्ड इसलिए दी है क्योंकि हार्ड का काफ़ी कम यूज़ होता है। एंड यहाँ पर अभी मैं मीडियम का यूज़ कर रहा हूँ, इसमें हल्का सा प्रेशर लगता है। एंड now अब मैं मैं यहाँ पे हार्ड पेंसिल का यूज़ करूँगा, जिसमें सेम uh, ऐसे ही कैमलिन में होता है, बट कैमलिन में इतना ज़्यादा uh, मतलब पता नहीं, वैसे कैमलिन के साथ मेरा एक्सपीरियंस काफ़ी बैड रहा है पेंसिल का। तो मैंने दो तीन सेट लिए हैं, दो तीन सेट मैंने ख़राब ही किए हैं, कोई ज़्यादा इतना अच्छा ज़्यादा वर्क नहीं किया मैंने उनके साथ। सो इससे देखते हैं कैसा वर्क होता है। सो यहाँ पर मैंने सिंपली शेड कर दिया एंड अभी इसको ब्लेंड भी करते हैं। एंड ब्लेंड करने के लिए मैं यहाँ पे ब्रश का यूज़ करूँगा। एंड यहाँ पे आ, मैं जो ब्रश लेने वाला हूँ वो हार्ड ब्रश लेने वाला हूँ। हार्ड क्यों लेने वाला हूँ? क्योंकि काफ़ी ईजिली ब्लेंड हो जाता है अगर हम हार्ड ब्रश का यूज़ करते हैं तो। सो, मैंने पहले से ही जो ब्रश है वो अलग रखे हुए हैं चारकोल के लिए एंड ग्रेफाइट के लिए मैं अलग ब्रशेज़ का यूज़ करता हूँ, ठीक है। तो क्योंकि अगर चारकोल और ग्रेफाइट मिक्स हो जाता है तो वो अच्छा कॉम्बिनेशन नहीं रहता, क्योंकि जैसे आपको पता है चारकोल के ऊपर हम ग्रेफाइट यूज़ नहीं कर सकते I think शायद, या ग्रेफाइट के ऊपर हम चारकोल यूज़ नहीं कर सकते, कुछ ऐसा है। एंड यहाँ पर मैंने ब्लेंड किया है और आप देख सकते हो बिल्कुल ही ज़्यादा ब्लैक हो गया। और इससे ये पता लगता है कि हम स्केच में जो बैकग्राउंड है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा दे सकते हैं इन इस चारकोल की वजह से, है ना। चाहे आप शायद कुछ और भी यूज़ करते हो एंड आपने पहले भी यूज़ किया, और हम काफ़ी ईजिली वे में बैकग्राउंड दे सकते हैं, काफ़ी हमें डार्क बैकग्राउंड देना हो तो। एंड यहाँ पर जो हार्ड वाला है तो आप देख सकते हैं हार्ड पे ज़्यादा प्रेशर का यूज़ कर रहा हूँ मैं, क्योंकि फिर भी यहाँ पे ये थोड़ा सा लाइट रह रहा है। जितना मीडियम और सॉफ्ट का रिज़ल्ट आया उतना वैसे सेम हार्ड वाली पेंसिल का नहीं आया है। सो, यहाँ पर मैंने जैसे ब्रश का यूज़ किया तो आप इसकी जगह ब्लेंडिंग स्टम्प का भी यूज़ कर सकते हैं या टिश्यू पेपर का भी यूज़ कर सकते हैं, या सिंपली कोई कोई भी टूल यूज़ नहीं करना चाहते तो अपनी फिंगर का यूज़ भी कर सकते हो इसको ब्लेंड करने के लिए। फाइन। सो यहाँ पर हम एक सिंपल सी ड्राइंग बनाएंगे। ओके, सो ड्राइंग काफ़ी मैं ज़्यादा टफ नहीं बनाऊंगा, जल्दी जल्दी मैं ड्रॉ करने वाला हूँ बिना आउटलाइन की मदद से। सीधा सॉफ्ट यहाँ पे पेंसिल, सॉफ्ट charcoal pencil की मदद से मैं यहाँ पे सीधा डायरेक्ट ड्रॉ करना मैं स्टार्ट करूँगा। एंड यहाँ पर अगर मैं शीट की बात करूँ, ये तो मैं आपको बताना भूल गया, यहाँ पे जो मैं शीट यहाँ पे मैं यूज़ कर रहा हूँ ये brustro की शीट यूज़ कर रहा हूँ। brustro का स्केचिंग पैड आता है जो two hundred G S M का है। ओके, सो वही मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ, मतलब कि दोनों ब्रांड सेम है। ये brustro के ही वुड ग्लास charcoal pencil है एंड brustro का ही यहाँ पर पेपर है। ओके, सो दो ही पेपर मैं यूज़ करता हूँ ज़्यादातर, या तो brustro का यूज़ करता हूँ, बट इससे पहले मैं आर्टो फैब्रियानो यूज़ करता था। आर्टो फैब्रियानो काफ़ी आउट ऑफ स्टॉक रह रहा है, इसलिए मुझे brustro का पेपर ज़्यादा यूज़ करना पड़ रहा है, नहीं तो मैं ज़्यादा आर्टो फैब्रियानो का पेपर ही यूज़ करता हूँ। सो, यहाँ पर मैं सिंपली सीधा soft pencil soft charcoal pencil से ही आउटलाइन ड्रॉ करूँगा। आउटलाइन खैर मैं प्रॉपर आउटलाइन ड्रॉ नहीं करूँगा, जस्ट हम यहाँ पे एक ईगल आई ड्रॉ करने वाले हैं।
सो charcoal से हम काफ़ी ज़्यादा फास्ट काम कर सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया, और काफ़ी ज़्यादा मज़ा भी आता है चारकोल से काम करने में। एंड मैं काफ़ी जल्द इससे पोर्ट्रेट भी आपको यहाँ पे ज़रूर ट्यूटोरियल देने वाला हूँ काफ़ी जल्द, जिससे कि हम woodless पेंसिल का ही यूज़ करने वाले हैं, पूरा पोर्ट्रेट ड्रॉ करेंगे एंड काफ़ी फास्ट करेंगे। वैसे पहले मैंने आपको एक ट्यूटोरियल दिया दिया भी हुआ है, जैसे कि प्रोफेसर की हमने यहाँ पर ड्राइंग बनाई थी जिसमें हमने चारकोल का भी यूज़ किया था एंड ग्रेफाइट का भी यूज़ किया था। तो दोनों पेंसिल का मिक्स करके वो ड्राइंग बनाई थी और काफ़ी ज़्यादा अच्छी भी बनी थी। वो मेरा काफ़ी फास्ट वर्क रहा था एंड डिटेलिंग भी वहाँ पे हल्की हल्की आपको देखने को मिल जाएगी। एंड साथ साथ मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि इस चैनल पर अभी कंपटीशन चल रहा है जिसमें आप भी कैश प्राइज़ जीत सकते हैं या कैश प्राइज़ जीत सकते हैं। अगर आपको उसके बारे में नहीं पता तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा वीडियो का, आप वहाँ पे जाइए, वीडियो को देखिए और जल्दी से पार्टिसिपेट कीजिए, क्योंकि इलेवेंथ अक्टूबर लास्ट डेट है अपना जो स्केच है, अपना आर्टवर्क सबमिट करवाने के लिए। ठीक है, तो जल्दी से जाइए, वीडियो देखिए और पार्टिसिपेट करिए। सो you can see मैं यहाँ पे ब्रश का यूज़ कर रहा हूँ ब्लेंड करने के लिए एंड यहाँ पे हल्का डिटेलिंग के लिए मैं यहाँ पे टोम्बो इरेजर का यूज़ कर रहा हूँ, क्योंकि टोम्बो इरेजर काफ़ी इजीली हम चारकोल के ऊपर यूज़ कर सकते हैं। आप नीडेड इरेजर का भी यूज़ कर सकते हैं, बट टोम्बो इरेजर काफ़ी इजीली हम यूज़ कर सकते हैं हाईलाइट देने के लिए। सो, जैसे कि मैं यहाँ पे हल्की हल्की हाईलाइट भी दे रहा हूँ, जिससे एक एक स्केच जो है जितना भी हम यहाँ पे ड्रॉ करने वाले हैं रियलिस्टिक भी लगे साथ साथ। सो सेम ऐसे ही मैं यहाँ पे जिस भी हमें डायरेक्शन में लेकर जाना है हम वैसे लेकर जा सकते हैं। मैं सेम वैसे यूज़ कर रहा हूँ जैसे ग्रेफाइट पेंसिल यूज़ करते हैं, बस इस, इसका टेक्सचर जो काफ़ी मोटा आ रहा है, शायद मैंने पेंसिल को अच्छे से शार्प नहीं किया है, या हम इसको सीधा ब्लेड से शार्प करें तो मुझे लगता है काफ़ी ज़्यादा बेटर रहेगा एंड हम काफ़ी पतला टेक्सचर लेकर आ सकते हैं। जैसे यहाँ पे देख सकते हो अभी मोटा टेक्सचर आ रहा है, मैं यहाँ पे फर ड्रॉ कर रहा हूँ तो उसी डायरेक्शन में मुझे लग रहा है कि इतने अच्छे से फर ड्रॉ नहीं हो रही है। तो खैर छोड़ो, मैं काफ़ी फास्ट फास्ट एक बार चेक करने के लिए ड्रॉ कर रहा हूँ, बट फिर भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा यहाँ पे डिटेल आया। जैसे कि आप आइज़ में सिर्फ देखोगे तो एकदम रियलिस्टिक लग रहा है। इसमें जो हमने हाईलाइट दिया वो भी काफ़ी अच्छा और ईजिली दे दिया है मैंने, ज़्यादा टाइम नहीं लगा इसको ड्रॉ करने में। अगर रियल टाइम में अगर मैं बात करूं तो जस्ट ओनली ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव मिनट्स मैंने लगाए होंगे इसको ड्रॉ करने के लिए, जिसमें आइज़ है, हल्की फर है एंड हल्का मैंने टोम्बो इरेजर से डिटेलिंग भी दिया है।
सो, जैसे कि मैंने बताया मैं यहाँ पे टोम्बो इरेजर का यूज़ कर रहा हूँ। यहाँ पर देख सकते हो किस तरह से मैं यूज़ कर रहा हूँ। फ़र का जो मैं टेक्सचर दे रहा हूँ सिर्फ टोम्बो इरेजर की मदद से, क्योंकि पहले मैंने हल्का सा ब्रश के साथ शेड किया, फिर उसके बाद मैं हल्का हल्का ऊपर हल्का टेक्सचर दे रहा हूँ फ़र का, जैसे कि हल्के हल्के छोटे छोटे, वैसे ही डायरेक्शन वाइज मैं यहाँ पे स्ट्रोक लगा रहा हूँ जिससे एक फ़र का टेक्सचर लगेगा। फाइन। सो ये तो थी एक बिल्कुल सिंपल सी ड्राइंग जो मैंने अभी यहाँ पे आपको ड्रॉ करके दिखाई, बट इससे हम अभी जो नेक्स्ट आने वाली है वीडियो, आने वाली वीडियोस में आपको ज़रूर ट्यूटोरियल मैं दूंगा इसके ऊपर। सेम woodless charcoal pencil से हम एक फुल ट्यूटोरियल ड्रॉ करेंगे। सो ओवरऑल बात करें तो मैंने तो काफ़ी ज़्यादा इंजॉय किया इस पेंसिल को यूज़ करके। सो आप भी यूज़ कर सकते हैं एंड काफ़ी ज़्यादा मतलब इंटरेस्टिंग टॉपिक है चारकोल से ड्रॉ करना। सो अभी मैं स्टार्ट करने वाला हूँ चारकोल से एंड बहुत जल्द आपको काफ़ी ट्यूटोरियल भी मिलने वाले हैं एंड इसके ऊपर आपको एक कोर्स भी मिलने वाला है चारकोल पेंसिल के साथ, जिसमें काफ़ी कुछ डिटेल में रहने वाला है। एंड I hope कि आपको वीडियो काफ़ी अच्छी लगी और अगर अच्छी लगी हो तो गाइज़ एक बार लाइक ज़रूर कर लेना। अगर अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए कंटेंट के साथ। आज के लिए bye bye, thanks for watching.